नमस्कर दोस्तों मैं हूँ आपका दोसесь संचिस और स्वागत करता हूँ आपका इस वीडियो से री ज्एज में जाम डिसकेशन करने रिलेश्हेंश पर तो दोस्तों लास् व वीडियो जोके हम ने समझ्हेधा T logrießt Crist क्या होता है कि क्या वह सबसेट भी अपने आप में एक लैटिस या सब लैटिस है के नहीं तो चलिए कुछ कुछ कुछन्स ट्राइख करते हैं इस फॉर्मिट पर तो चलिए दोस्तो लेटस आइडेंटिफाई करना तो हमने सीख लिया है किसी सबसेट को देखके बताना वो लेटस है के नहीं तो मेरे खाल से यह बहुत बड़ा कोश्चन नहीं है फिर भी ट्राइ करते हैं अभी एक प्रिवेस एर कोश्चन है यह स्ट्रक्चर हमारे पास पहले हमको बनाना है कि स्ट्रक्चर्ल लेटस है के नहीं मैंने श्ट में लिखा है फालतु की कहानी नहीं लिखी तो सोचे यह अरह वह थोस्ट इसकी शगल देखके सब्सक्रम लिखी निरा की लेटस बनेगा को सिंगल टॉप सिंगल बॉटम सबसे बहुंदिएगा कि सिं लेटिस नहीं है अब तो यह तो लेटिस नहीं है अगला अब देखो इसने क्या बोला सबसेट पर बात किये A B C D A B C and D तो अगर मैं अलग से बनाऊं तो कुछ इस तरह का structure आपको नजर आएगा अब पूछ रहा है क्या यह structure लेटिस है क्या मेरे साब से बिलकुल लेटिस है अगला देखिए B C D E B C मैं ड्रॉ करता हूं आगला structure देखिए क्या बोला B C D E B C D and E तो edges के हिसाब से कर देखें तो कुछ इस तरह का structure दोस्तों नजर आने वाला है B C D और E का तो क्या यह sub structure lattice है तो फिर देखें सूचेगा अफकॉस lattice यह नहीं हो सकता वेकॉस मेरे काज़े तो join और meet semi lattice भी नहीं है वो क्या आफकॉस D और E का join exist नहीं करेगा B और C के लिए meet exist नहीं करेगा ज्यादा discussion इस पर नहीं करता वेकॉस कई बार हमने question solve की है तो दोनों ही case में faulty है तो lattice होने वाला यह नहीं है और आखरी बोला था A B C और E A and then B and then C and then E तो अफकॉस यह structure भी lattice होगा वेकॉस अफकॉस यह single top single bottom कोई confusion नहीं है B और C का join मिलेगा E और A B और C का meet मिलेगा A तो जिहां यह structure भी जो है वो बन जाता है lattice तो इस तरह के questions दूस्तों कभी कभी पूस्ता है तो मेरी खाल से कि idea क्योंकि हमको clear है तो confusion होने को कोई scope नहीं है एक और question try करेंगे पहले इसने तो सबसेट्स पर पूचा है पहले आप मुझे directly बताए क्या यह structure lattice है के नहीं तो आप देखेंगे single top single bottom है कुछ practice कर लेते हैं A B का join है C meet है X DC का join है Y meet है A EC का meet है B join है Y आप किसी पर भी try करेंगे तो join और meet आपको मिलने वाला यह structure lattice है बट कहानी पूचे कि यह सब structure पर आपके पास क्या है X A Y and B X A Y and B अब यह दोनों अलग-अलग values है X A इधर है और Y और B जो है वो अलग से है तो आप से पूच रही कि यह structure lattice है के नहीं है तो चलिए अब case की बात करते है तो first case में देखे हमारे पास है X A Y और B तो पहले element में draw कर लेता हूं let me say you have X and then A and then somewhere here Y and here suppose you have B अब देखे कुछ edges तो directly नज़र आ रही है क्या X A से related है येस क्या X B से related है येस बड़ देखे X का A का Y से यहाँ पर कोई direct edge नहीं है बड़ देखे अब ये conceptual बात है जैसे कुछन आसान था directly edges यहाँ पर थी यहाँ पर आपको सोचना पड़ेगा क्या A से Y related है देखे ट्रांसिटिव डिया आपको याद करनी पड़ेगी ट्रांसिटिव रिलेशन है बड़ हम ड्राउ नहीं करते एसे सी है सी से वाई है तो एसे वाई लिखने की ज़रूरत नहीं है बड़ अगर सी यहाँ पर नहीं रहने वाला है तो मैं A से वाई बिलकुल लिखोंगा इसमें कोई problem नहीं और नहीं similarly क्ya B से वाई भी related है जी बी से वाई भी कर दो रास्ते हो सकते हैं बी से hea e se y है तो बी से y होगा यह भी से c और c सेवाई है तो बी से होगा तो of course यह pattern आपको मिलने वाला है और क्या यह subset दोस्तों लेटिस है जिब बिल्कुल यह भी लेटिस है प्रफेक्ट स्ट्रक्चर है दोने के लिए join और meet exist करेगा एक और किस देखिए X, A, C and Y तो दुबारा मैं ट्रॉक करता हूँ X हमारे पास है A and then C और लेता हूँ Y तो X से A आपको मिलेगा जी हाँ और A से C मिलेगा येस C से Y मिलेगा येस अब क्या X से C अलग से बनाने ही ज़रो थे नहीं विकाज अफकोर्स यहीं से दिख रहा है relational transitive X से A है, A से C है तो X से C भी होगा straight line आपको मिली, जी हाँ straight line भी lettuce होता है अगला किस देखे फिर आपके पास है X और फिर इसने हमारे को लिया है C and then आपके पास है D and then आपके पास है Y जो top में है, तो देखे क्या X से C related है, जी बिलकुल है because X से है A, A से है C तो X से C भी होगा क्या C से D related है देखे C से D related नहीं है because C से Y related है और एक बार नीचे आना पड़ेगा नीचे हमारा नहीं सकते, वो सट में सिर्फ उपर ही जा सकता है तो C से D का कोई relation नहीं है तब क्या X से D related है जी हाँ, तो अब D पे आपको edge लगानी ही पड़ेगी because अगर C related होता है तो transitivity के थरू लगाने की ज़रत नहीं थी बट नहीं है तो मैं draw करूँगा D से Y तो direct related है C से Y भी direct related है क्या ये structure lattice है, जी बिलकुल lattice है D और C का join of course मिलेगा Y meet मिलेगा, X, जी हाँ ये structure भी बनी हमारा lattice आखरी case देख सकते है इसको मैं draw कर देता हूँ तो आखरी case दोस्तों हमारे पास है X है, then B हमारे पास है then D हमारे पास है and then Y हमारे पास है तो X से B direct relation है क्या B से D का relation है B से D का direct कोई relation नहीं आप देख सकते हूँ उपर जाने, यहां से यहां तक जाने को कोई रास्ता नहीं है तो B से Y का relation है जी हाँ, X से D का relation है direct नहीं है, indirect है X से A और A से D, तो X से D भी होगा और D से Y का relation है यहां यह structure भी क्या बन गया? lattice, तो of course देखेगा by chance case हमने ऐसे लेते सारे के साथ lattice बने, बट यह question थोड़ा मज़ेदार था, वो क्या हम पहले से lattice, कुछ edges ऐसी होंगी जो parent diagram में नहीं है, लेकिन जब आप draw करेंगे क्योंकि बीच के कुछ case हमने missing कर दिये तो अब उन cases को हमको draw करना पड़ेगा, यह हमारी समझ है कि हमने सीख लिया जैसे यहाँ पर X से D तो हमने draw किया, वेकिस हमको बना था transitive edges तो होती हैं भई, बट for sake of simplicity, हैस diagram में उनको हम drawn नहीं करते, तो मैं रिकल सा idea आपको समझाया होगा, तो इस तरह से कभी-कभी सबसेट पर पूर सकते हैं वो जो सबसेट हैं या वो जो सब lattice हैं, वो अपने आप में lattice हैं के नहीं है, तो अगर या idea clear हुआ होगा तो वीडियो लाइक कीजिएगा, चैनल सबस्क्राइब कीजिए और मेरी खाल से अपने काफी questions प्राक्टिस कर लिए, theoretical statements दोस्तों बहुत सारे हो सकते हैं बड़ अभी मेरा पहले aim है कि जल्दी से सारे important topics cover करूँ, तो मेरी खाल से अब आने वाले वीडियो में बात करेंगे, पहले distributed letters की और complemented letters की और जब दोनों logic हम सीख जाएंगे then we can discuss what is Boolean algebra तो तब तक के लिए मुझे थोड़ा समय दीज़े और बहुत जल्दी हासर होता है अंगली वीडियो के साथ धन्यवाल